नमस्कार प्यारे साथियों, S N electrical academy के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। प्यारे साथियों, ये जो पेपर है UPRVUNL का पेपर है और 21 दिसंबर 2022 का पेपर है ये, और ये MORNING SHIFT का है। इससे पहले के एक पार्ट को मैंने अपलोड किया हुआ है, जिसे मतलब कि 1 से 25 तक क्वेश्चनों का डिस्कशन हमने फर्स्ट पार्ट में किया हुआ है। यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका मैंने लिंक डाल रखा है, वहां से उस वीडियो को आप कंप्लीट वॉच कर सकते हैं। इस वीडियो में हम 25 नंबर से क्वेश्चन को आगे की तरफ चलेंगे और 50 तक क्वेश्चनों का सॉल्यूशन किया जाएगा। साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आए होंगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए इसमें 26 नंबर क्वेश्चन को हम देखते हैं। तो 26 नंबर क्वेश्चन में कहा गया है प्यारे साथियों कि निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति विद्युत कार्य स्थल पर सुरक्षित नहीं है। तो पहले तो हम कभी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में वर्क करते हैं तो अपने को आइसोलेट कर लेते हैं, हर तरीके से इलेक्ट्रिक प्रभावों से अपने को अप्रभावित होने के लिए हम सेफ्टी चीज़ों का उपयोग करते हैं। जैसे कोई स्क्रू ड्राइवर यूज करेंगे तो हमारा उसका हैंडल जो होना चाहिए इंसुलेटेड होना चाहिए। उसके बाद जो भी दिशा निर्देश दिए गए हैं, जो कि सेफ्टी साइन आते हैं, उनका पूर्ण रूप से पालन करना चाहिए। तो यहाँ देखिए, यहाँ पूछा है कि नहीं है, मतलब सुरक्षा की दृष्टि से कौन सा नहीं है, मतलब गलत है। तो ऑप्शन जो ए कह रहा है कि सर्किट स्विच को बंद किए बिना फ्यूज को बदलना, तो ये तो गलत तरीका हुआ ना। जब भी हमें फ्यूज बदलना होता है तो मेन सप्लाई को क्या कर देते हैं, ऑफ कर दिया जाता है। तो यही गलत तरीका है कि यहाँ पे सर्किट को ऑफ न करके ही सर्किट चालू है उसी कंडीशन में इसका फ्यूज बदला जा रहा है, यही गलत तरीका है और यही सुरक्षित तरीका नहीं है। और इसी को पूछा गया है कि कौन सा सुरक्षित तरीका नहीं है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। बी कह रहा है कि पीवीसी हैंडल वाले स्क्रू ड्राइवर, बिल्कुल पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड ये इंसुलेटेड मटेरियल के अंतर्गत आता है, तो इससे इंसुलेटेड हम हैंडल का प्रयोग करेंगे, ये तो बेहतरीन हुआ ना, सेफ्टी हुई। उसके बाद ISI Indian standard institute mark वाले स्विच का प्रयोग करना चाहिए, ये भी ठीक है। इसके बाद डी कह रहा है कि रबर मैट का प्रयोग करेंगे, तो रबर जो है विद्युत का कुचालक है और उस मैट का हम यूज करेंगे तो हमारे लिए सेफ्टी बेहतरीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 27 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि प्राथमिक चिकित्सा के एबीसी के अनुसार बी का आशय क्या है, यानी ए बी सी तीनों का मैं इस वीडियो इसमें एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। ए का मतलब होता है एयरवे, बी का मतलब होता है ब्रीदिंग और सी का मतलब होता है सर्कुलेशन। और यही बी इसमें पूछा गया है, तो बी हमने क्या बताया, ब्रीदिंग होता है। ऑप्शन नंबर डी में दिया है ब्रीदिंग, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। आने वाले एग्जामों में ए का भी पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा एयरवे होता है, और सी का भी पूछा जा सकता है, सर्कुलेशन होता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे पूछा जा रहा है अगले क्वेश्चन में 28 नंबर में, इसमें कहा जा रहा है कि what is the name of following symbols, ये जो सिंबल बनाया गया है ये किसका है। तो देखिए ये जो सिंबल्स जो है ना ये सीटी का है, और सीटी में प्राइमरी में यहाँ पे देखिए P इक्वल टू टू दिया है, इसका मतलब है कि प्राइमरी में दो वाइंडिंग है, इसे आप दो कंडक्टर भी कह सकते हैं। तो ये सिंबल किसका हुआ, सीटी का हुआ। सीटी यानी करंट ट्रांसफार्मर। और ट्रांसफार्मर की श्रेणी में दो प्रकार के इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर में आते हैं, एक सीटी आता है और एक पीटी आता है। सीटी जो होता है स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है, और पीटी जो है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। तो यहाँ पे सीटी होगा, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। और P इक्वल टू टू का मतलब है कि दो वाइंडिंग है किसमें, प्राइमरी में, और इसे दो कंडक्टर भी कह सकते हैं, बात बराबर है। इसके बाद आने वाले एग्जाम में हो सकता है पीटी के बारे में पूछ दिया जाए, तो पीटी का क्या होगा, तो याद रखिएगा पीटी जो है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। इसका मतलब हुआ कि इसकी प्राइमरी में ज्यादा टर्न होगा अपेक्षाकृत सेकेंडरी के, मतलब ये ऐसे होता है। इसमें ये हो गई सेकेंडरी वाइंडिंग और ये हो जाएगी प्राइमरी वाइंडिंग। तो इसमें टर्न कम है ना, और इसमें एयर कोर हम बना लेंगे। तो ये जो होता है पीटी का होता है और ये सीटी का होता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 29 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि उपकेंद्रों पर बेहतर प्रदर्शन के लिए भू इलेक्ट्रोड प्रतिरोध डॉट डॉट से अधिक नहीं होना चाहिए। तो देखिए इसमें चार टाइप के कंडीशंस बनते हैं। अगर कहीं लार्ज साइज का सब स्टेशन है तो उसके लिए जो अर्थ का रेजिस्टेंस होता है वो 0.5 ओम होता है। इसके बाद मेजर टाइप के सब स्टेशन होते हैं, मतलब लार्ज से थोड़ा सा कम, उसके लिए मेजर साइड होता है सब स्टेशन, उसके लिए जो होगा वो एक ओम का होता है। इसके बाद स्मॉल सब स्टेशन जो होते हैं इसके लिए क्या होता है, तो स्मॉल के लिए दो ओम होता है। इसके बाद अदर और केसेस घरेलू उपकरणों में भी जो होता है वो पाँच ओम का होता है। तो यहाँ पे लार्ज न कह के कुछ कंडीशंस होगी, इंग्लिश साइड में हो सकता है कुछ कंडीशन लगाया हो, लेकिन इंग्लिश साइड से देखने पर ये कंडीशंस नहीं पता चल रही है। लेकिन आप समझिएगा कि लार्ज का कहेगा तो पॉइंट फाइव हो जाएगा, मेजर का कहेगा तो वन हो जाएगा, स्मॉल का कहेगा तो दो ओम हो जाएगा और अदर केसेस घरेलू में भी फाइव ओम का होता है। तो यहाँ पे लार्ज का न दे करके मेजर का दिया है तो मेजर को ही मानेंगे एक ओम, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। आने वाले एग्जाम में इसका भी याद रखिएगा, लार्ज का होता है पॉइंट फाइव और स्मॉल का होता है दो, और अदर घरेलू में भी कितने का हो जाएगा, फाइव ओम का हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है थर्टी नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि कैपेसिटर स्टार्ट मोटर एक प्रकार की डॉट डॉट होती है। कैपेसिटर स्टार्ट मोटर होती है, ये किस प्रकार की मोटर होती है? तो देखिए कैपेसिटर मोटर में ना, कैपेसिटर मोटर में एक कैपेसिटर स्टार्ट मोटर होती है, एक परमानेंट कैपेसिटर मोटर होती है जिसे हम फैन में प्रयोग करते हैं, और एक दो होती है capacitor start capacitor run motor होती है। तो ये कैपेसिटर की श्रेणी की मोटरें हैं तीन। अब ये किसके अंतर्गत आती है? तो ये सिंगल फेज के अंतर्गत आती है, और यही दिया गया है सिंगल फेज प्रेरण मोटर, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। इसमें याद रखिएगा कि जो परमानेंट कैपेसिटर मोटर होती है वो हमारे सीलिंग फैन में लगाई जाती है, तो उस कैपेसिटर की रेटिंग क्या होती है, तो ढाई माइक्रोफैरड होती है। और कैपेसिटर स्टार्ट कैपेसिटर रन में दो कैपेसिटर लगे होते हैं, एक इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर होता है और एक ऑयल फील्ड कैपेसिटर लगा रहता है। हायर रेटिंग वाला मान जो होता है वो ऑयल फील्ड होता है, लो रेटिंग वाला इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर होता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है इकतीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा केज मोटर को घरेलू केज मोटर को चालू करने के लिए एक सामान्य तरीका नहीं है। केज टाइप का बात किया है, यानी थ्री फेज इंडक्शन मोटर में स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर की बात किया जा रहा है। तो थ्री फेज इंडक्शन मोटरों में चालू करने के लिए हम जो स्टार्टर प्रयोग करते हैं, एक तो होता है डी ओ एल स्टार्टर, एक तो होता है स्टार डेल्टा स्टार्टर, एक तो होता है ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर, और एक जो होता है स्लिप रिंग स्टार्टर या रोटर प्रतिरोध स्टार्टर होता है, उसका सही सही नाम जो है रोटर प्रतिरोध स्टार्टर होता है। तो डीओएल स्टार्टर जो होता है इसका प्रयोग हम कितने तक करेंगे, तो इसको ध्यान से समझिएगा। डीओएल स्टार्टर का प्रयोग हम 5 एचपी तक करते हैं। अगर किलोवाट में पूछा जाए तो क्या होगा, तो 3.6 किलोवाट से लेकर के इसकी रेटिंग जो होगी वह 5 किलोवाट तक हो जाएगी। किलोवाट में ये है, एचपी में ये है। और डीओएल स्टार्टर की विशेषता होती है इसका स्टार्टिंग टार्क हाई होता है, नो लोड से फुल लोड तक इसकी करंट को हम कंट्रोल नहीं करते हैं, लगातार वही रहती है। लेकिन यह जो मोटर है इसकी रेटिंग कम होती है। इसके बाद स्टार डेल्टा स्टार्टर होता है। स्टार डेल्टा स्टार्टर की रेटिंग क्या होती है, तो इसकी रेटिंग इस डीओएल से ऊपर मतलब 5 एचपी से लेकर के 20 एचपी के बीच की रेंज को स्टार डेल्टा स्टार्टर की होती है। और सर्वप्रथम स्टार में चलाई जाती है, उसके बाद अपनी फुल गति का 80% अगर गति प्राप्त कर लेती है तो यह डेल्टा में चलने लगती है। इसके बाद ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर होता है। ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर का प्रयोग हम करते हैं वो 20 एचपी से ऊपर की मोटरों में किया जाता है। और ये जो तीनों है ना, DOL starter, star delta starter, auto transformer starter, ये तीनों स्टार्टर जो हैं इस three phase squirrel cage induction motor के लिए हैं। इसके बाद एक होता है रोटर प्रतिरोध स्टार्टर, वह specially three phase slip ring induction motor के लिए होता है। कौन? रो, रोटर रिहोस्टेट, रोटर प्रतिरोध स्टार्टर स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर के लिए। अब इसको एक बार हम साफ करते हैं और यहाँ देखते हैं क्वेश्चन में कहा क्या था, तो वो देखिए। तो देखिए DOL starter, direct online starter, ये तो स्टार्टर है ना, तो ये बात सही है। इसके बाद स्टार डेल्टा स्टार्टर ये भी था, ये भी बात सही है। ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर ये भी होता है, ये भी सही है। देखिए बी ऑप्शन में दे रहा है कि डेल्टा स्टार, तो डेल्टा स्टार ना होकर के स्टार डेल्टा होता है, तो यही गलत है, तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, नहीं है पूछा गया था क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन होता है कि डी, डिले फ्लिप फ्लॉप को डॉट डॉट नाम से भी जाना जाता है। डिले फ्लिप फ्लॉप को और किस नाम से जाना जाता है, तो इसे हम डी फ्लिप फ्लॉप के नाम से जानते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, डी फ्लिप फ्लॉप, इसलिए ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए जेके फ्लिप फ्लॉप दिया है। जेके फ्लिप फ्लॉप का दूसरा जो नाम होता है वो यूनिवर्सल यूनिवर्सल फ्लिप फ्लॉप होता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है तैंतीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में किस क्षेत्रों में प्रदीपन स्तर की अधिकतम अवस्था आवश्यकता होती है या होनी चाहिए। ज्यादा हमें लाइट की आवश्यकता कहाँ पे पड़ती है, तो वो देखिए ये सब आप आंसर पढ़ेंगे तो आप खुद ब खुद इससे आइडिया लगा सकते हैं, आपके खुद का ये नॉलेज का है, इसमें कोई वो नहीं है कि आप किताब पढ़ें तो ही इसका आंसर कर सकते हैं। तो देखिए सोने का कमरा, मतलब जो सोने वाला कमरा हो, हम लोग सोते हैं तो वैसे ही लाइट ऑफ कर देते हैं, तो इसमें तो कोई भी लाइट की आवश्यकता हुई नहीं, तो ये तो गलत है। भोजन कक्ष में, भोजन कक्ष में भी कोई लाइट की विशेष आवश्यकता नहीं होती है, ज़्यादा जाते लाइट की तो आवश्यकता होती है लेकिन ज़्यादा लाइट की आवश्यकता नहीं होती है, ज़्यादा हमको प्रदीपन की आवश्यकता इसमें भी नहीं होती, ते भी नहीं। अध्ययन कक्ष में थोड़ी होती है लाइट की आवश्यकता, ठीक है, लेकिन इससे बेहतरीन जो है ऑपरेशन थिएटर में, तो अध्ययन कक्ष में भी लाइट की आवश्यकता होती है, इसकी प्रदीपन जो होती है ना लाइट में अध्ययन कक्ष में, वो 500 कैंडल पावर की आवश्यकता होती है, लेकिन इससे भी बेहतरीन जो है लाइट की जरूरत पड़ती है वो ऑपरेशन थिएटर में पड़ती है। तो यहाँ पे बेस्ट जो आंसर होगा ऑपरेशन थिएटर होगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगर ऑपरेशन थिएटर नहीं रहता तो फिर अध्ययन कक्ष सही जाता, बिल्कुल करेक्ट होता। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, हिंदी तो थोड़ा सा कठिन है, देखिए हिंदी में क्या लिखा है, उभय धारा मोटर। अब इंग्लिश में इसमें देखेंगे तो यूनिवर्सल मोटर दिया है। यूनिवर्सल मोटर का प्रयोग डॉट डॉट के लिए नहीं करना चाहिए। तो देखिए यूनिवर्सल मोटर जो होती है ये डीसी सीरीज मोटर के समान होती है। इसको हम वहां पे प्रीफर करते हैं जहां पे हायर स्टार्टिंग टार्क की आवश्यकता होती है, वहां पे इसको प्रीफर किया जाता है। अब इसमें कंडीशंस ये है कि हायर स्टार्टिंग टार्क की आवश्यकता होती है तो फिर कहाँ कहाँ इसका यूज किया जाएगा। तो देखिए सबसे बेहतरीन इसका एग्जाम्पल जो होता है वो फूड मिक्सचर होता है, वैक्यूम क्लीनर होता है, इसके बाद टेबल फैन में भी इसका प्रयोग किया जाता है, ड्रिल मशीन में भी इसका प्रयोग किया जाता है, हेयर ड्रायर में भी इसका प्रयोग किया जाएगा, इसके बाद सिलाई मशीन की मोटर में भी किया जाएगा, इसके बाद रेल इंजन लोकोमोटिव में भी इसका प्रयोग किया जाएगा। तो सब जगह इस टेबल फैन का भी यूनिवर्सल में करते हैं, चूंकि कहा है कि नहीं करते हैं। Hand drill machine, hand drill machine एक बेंच ड्रिल मशीन होती है, दोनों होती है, तो दोनों में हम इसको प्रीफर करते हैं चूंकि उसमें हायर चली जाती है और हैंड ड्रिल मशीन लोअर इसमें आती है, यूनिवर्सल मोटर की। इसके बाद हेयर ड्रायर में भी यूनिवर्सल मोटर की रेटिंग प्रयोग करते हैं और यूनिवर्सल मोटर की जो रेटिंग होती है वह एक बटा दो एच पी से लेकर के दो सौ एच पी के रेंज में ही आती है। एलिवेटर में इसका प्रयोग नहीं किया जाता है, यही गलत है और यही गलत ही पूछा था, तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। तो फिर यूनिवर्सल मोटर में एलिवेटर प्रयोग नहीं हो रही है तो फिर एलिवेटर में कौन सा मोटर यूज किया जाएगा? तो इसको याद रखिएगा, कॉम्युलेटिव कंपाउंड मोटर जो होता है वह एलिवेटर में प्रयोग किया जाता है। उम्मीद करेंगे कि ये सभी ऑप्शन आपको समझ में आए होंगे। अगला क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन है, इसको देखिए आप कि डीसी जनरेटर के लिए बाह्य अभिलक्षण डॉट डॉट के बीच संबंध स्थापित करता है। इसमें तीन प्रकार के रिलेशन आते हैं, मैं आपको कंप्लीट समझाता हूं। देखिए इसमें क्या है कि बाह्य अभिलक्षण का मतलब है ये एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक पूछा गया है। तो देखिए एक्सटर्नल जो होगा वो terminal voltage and load current के बीच खींचा जाता है बाह्य अभिलक्षण, बाह्य अभिलक्षण। इसके बाद एक होता है आंतरिक अभिलक्षण। तो आंतरिक अभिलक्षण जो होता है वो ईजी मतलब generating voltage and armature current के बीच खींचा जाता है और ये आंतरिक अभिलक्षण होता है। इसके बाद एक चुंबकीय अभिलक्षण होता है, नो लोड अभिलक्षण होता है, सेचुरेशन अभिलक्षण होता है। ये किसके बीच खींचा जाता है? तो नो लोड पर आर्मेचर में generating voltage EG and field current के बीच खींचा जाता है और ये चुंबकीय अभिलक्षण कहलाता है। यही तीन कैरेक्टरिस्टिक पूछे जाते हैं, तीनों का मैंने एक्सप्लेन कर दिया, इसको जरूर आप याद रखेंगे। चुंबकीय अभिलक्षण किसके बीच? ईजी मतलब जनरेटिंग वोल्टेज नो लोड पर और फील्ड करंट के बीच। आंतरिक अभिलक्षण जनरेटिंग वोल्टेज और आर्मेचर करंट के बीच। बाह्य अभिलक्षण, और यही पूछा गया था, टर्मिनल वोल्टेज एंड लोड धारा के बीच। और यही देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है कि टर्मिनल वोल्टेज और लोड करंट के बीच बाह्य अभिलक्षण होगा। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन हो है 36 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि कटआउट फ्यूज डॉट डॉट का संयोजन होता है। कटआउट जो होता है ये किसका संयोजन होता है, मतलब किसका कॉम्बिनेशन होता है, ये पूछा गया है। तो देखिए इसमें जो होता है वो दो चीजों का कॉम्बिनेशन करके बनाया जाता है कटआउट। एक तो होता है फ्यूज, फ्यूज प्लस स्विच के कॉम्बिनेशन को, अब ये स्विच जो होगा मेन स्विच होगा, मेन सप्लाई का स्विच होगा, तो कटआउट में फ्यूज एंड मेन स्विच के कॉम्बिनेशन को हम कटआउट बोलते हैं। अब यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है पहला देखिए दो स्विच दिया है, दो फ्यूज दिया है, तो दो फ्यूज नहीं होता है, एक फ्यूज और मेन स्विच होता है, ये दोनों गलत हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी में देखिए दिया है फ्यूज एंड स्विच, तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। स्विच में भी याद रखिएगा मेन स्विच होता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि डीओएल स्टार्टर के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। तो डीओएल स्टार्टर का फुल नाम जो होता है डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर होता है। एचपी की रेटिंग की बात किया जाए तो ये पाँच एचपी में प्रयोग होता है। इसके बाद अगर किलोवाट में पूछा जाए तो यह 3.6 किलोवाट से लेकर के 5 किलोवाट में यूज होता है। डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर होता है और यह सबसे सस्ता और सबसे आसान तरीका का स्टार्टर होता है। तो यहाँ पे पहला जो कह रहा है कि यह विधि आसान होती है, बिल्कुल सही बात है। दूसरी कंडीशंस इसमें ये होती है कि जो इसकी स्टार्टिंग करंट होती है वो फुल लोड करंट की 10 गुना होती है। वही चीज ऑप्शन बी में देखिए कहा है कि प्रारंभिक धारा पूर्ण भार धारा का 10 गुना होती है और प्रारंभिक बल आघूर्ण पूर्ण बल आघूर्ण का बराबर होता है। तो ये भी बात सही है, starting torque full load torque के लगभग लगभग बराबर होता है। और ऑप्शन डी जो कह रहा है कि ये महंगी विधि होती है, तो ये महंगी विधि नहीं होती है, यही गलत स्टेटमेंट है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर जो क्वेश्चन है, इस अड़तीस नंबर क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि क्षरण धारा का पता लगाने के लिए अर्थ लीकेज रिले को डॉट डॉट की आवश्यकता होती है। अर्थ लीकेज क्या है? तो देखिए अर्थ लीकेज होता है E L C B, earth leakage circuit breaker होता है। और इसी का एक और होता है आर सी सी बी, इसका नाम जो होता है full name residual current circuit breaker. तो ई एल सी बी को अगर कॉम्बिनेशन करना है तो पहले तो जानिए कि अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर जो लीकेज करंट होती है, लीकेज करंट, अब लीकेज करंट क्या होती है, तो कोई भी करंट जब उसका वायर का इंसुलेशन कट जाता है तो किसी मेटल बॉडी के संपर्क में आती है तो उस मेटल बॉडी में कुछ करंट आने लगती है, उसी को हम लीकेज करंट कहते हैं। अब इस लीकेज करंट से प्रोटेक्शन के लिए हम ELCB का प्रयोग करते हैं। ELCB का फुल नाम जो होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर होता है। अब इसको प्रयोग कर, करेंगे तो हमें इसके साथ एक ट्रांसफार्मर की आवश्यकता होती है। और ट्रांसफार्मर कैसा होगा, ट्रांसफार्मर तो टोरेडाइट टाइप का ट्रांसफार्मर यूज में लाया जाता है। और ELCB की रेटिंग की बात करें तो अगर 100 मिली एम्पियर भी करंट फ्लो हो रही है उस मेटल बॉडी के अंदर तो ये सेंस कर लेता है और प्रोटेक्शन दे देता है। तो ELCB के साथ क्या इंस्टॉल करना पड़ेगा, ट्रांसफार्मर इंस्टॉल करना पड़ेगा। और यही ऑप्शन डी में दिया है, टोरेडाइट ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं किसके साथ, ELCB के साथ। और ELCB की रेटिंग क्या होती है कि मतलब कितने पर वो ऑपरेट हो जाती है, एक्टिव हो जाती है, तो 100 मिली एम्पियर की अगर करंट फ्लो होती है तो एक्टिव हो जाती है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है 39 नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि एक डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में सामान्यता होता है। ट्रांसफार्मर इसके हिसाब से, कमर्शियल हिसाब से आप जाएंगे तो ट्रांसफार्मर दो प्रकार के हो जाएंगे। एक तो हो जाएगा पावर ट्रांसफार्मर और एक तो होगा डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर। अब पावर ट्रांसफार्मर जो होता है ये जनरेटिंग स्टेशनों पे इंस्टॉल किया जाता है और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर जो होता है ये लोड सेंटर पे स्थापित किया जाता है और ये जनरेटिंग स्टेशन पे स्थापित किया जाता है। अब इसमें कंडीशन होती है कि जब इसका हम कंस्ट्रक्शन करते हैं, मतलब इसके निर्माण के समय ही इसमें ध्यान रखा जाता है कि कॉपर लॉस को न्यूनतम रखा जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में कंस्ट्रक्शन के समय ही आयरन लॉस को न्यूनतम रखा जाता है। अब इसमें ध्यान दीजिएगा कि पावर ट्रांसफार्मर में लगभग लगभग कॉपर लॉस और आयरन लॉस दोनों बराबर लॉस होते हैं, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में जो कॉपर लॉस होता है वह आयरन लॉस से लगभग लगभग दो गुना होता है। किसमें, डिस्ट्रीब्यूशन में। इसीलिए डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में देखिए कॉपर लॉस जो होगा आयरन लॉस से दुगुना होगा। इसका मतलब है कि डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में आयरन लॉस जो है कॉपर लॉस से कम हो रहा है और इस रेशियो के हिसाब से आधा होता है। अब कंडीशन दिया गया है कि कौन कम होगा कौन ज़्यादा होगा, तो अब देखिए इसमें कह रहा है कि कोर हानि, कोर हानि का मतलब लौह हानि ताम्र हानि से कम होती है, करेक्ट बात है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में याद रखिएगा कॉपर जो लॉस होता है वो आयरन लॉस से लगभग लगभग दोगुना होता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बेहतरीन क्वेश्चन है, स्टार्टर से है, 40 नंबर। इसमें कहा जा रहा है कि 4 पॉइंट स्टार्टर 3 पॉइंट स्टार्टर से बेहतर क्यों है। अब देखिए 4 पॉइंट स्टार्टर जो होता है, यह स्टार्टर में जो एनवीसी होती है, एनवीसी जिसे हम नो वोल्ट कॉइल कहते हैं, इसमें क्या है कि इसमें पतला तार होता है, मतलब इसकी वाइंडिंग पतले टर्न की होती है, पतले वायर की होती है, टर्न जो होता है ज्यादा होता है। तो एनवीसी यानी नो वोल्ट कॉइल होती है, पतले तार अधिक टर्न की होगी और यह शंट फील्ड वाइंडिंग के सीरीज में इंस्टॉल की जाती है। और फोर प-, थ्री पॉइंट स्टार्टर जो होता है, इसकी जो एनवीसी होती है उसमें क्या कंडीशन होता है कि 3 पॉइंट में ओवरलोड कॉइल की बात करते हैं, overload relay, overload relay, overload relay का बात क्या है, क्योंकि एनबीसी की तो बात कर चुके हैं ना कि एनबीसी पतले वायर की होगी, अधिक टर्न होगा। ये जो होगा ये मोटा वायर होगा और इसमें टर्न कम होता है। तो 4 पॉइंट स्टार्टर का प्रयोग हम वहां पे प्रीफर करते हैं जहां पे स्पीड कंट्रोलिंग का वाइड रेंज हो, ज्यादा हो। इसके बाद उसका जो फील्ड वाइंडिंग का जो फ्लक्स होता है वीक होता है, कमजोर होता है, तो वहां पे भी 4 पॉइंट स्टार्टर, अ, अच्छे से वर्क कर लेता है। तो ये इसका एडवांटेज होता है। लेकिन 3 पॉइंट स्टार्टर में उसकी शंट फील्ड वाइंडिंग का जो फ्लक्स होता है अगर वो कमजोर होगा तो वहां पे वर्क नहीं कर पाता है। इसीलिए हम 3 पॉइंट के वजह 4 पॉइंट को प्रीफर करते हैं। क्यों? क्योंकि इसका फील्ड फ्लक्स कमजोर होने पर भी ये अच्छा वर्क करने लगता है। लेकिन 3 पॉइंट में अगर बात की जाए कि शंट फील्ड वाइंडिंग का फ्लक्स का नेचर कैसा होगा तो वह, अ, मजबूत होता है, स्ट्रॉन्ग फ्लक्स होता है, लेकिन 4 पॉइंट में कमजोर होता है। तो ये बेहतरीन हुआ ना, तो ऑप्शन ए जो है कथन वो तो सही है। अब अगले पे आइए, दूसरे कथन पे। तो दूसरा कह रहा है कि 3 पॉइंट स्टार्टर में ओवरलोड कॉइल मतलब ओवरलोड रिले प्रायः एक छोटे विद्युत चुंबक की बनी होती है, तो ये भी बात सही है।
ओवरलोड कॉइल जो होती है वो यहाँ देख ही रहे हैं, मोटा वायर होगा कम टर्न की बनेगी, तो फिर छोटा मैग्नेट से ही लपेटा जाएगा ना उस पे, तो छोटा ही होगा। वैसे ओवरलोड कॉइल जो होती है प्रोटेक्शन देती कैसे है, तो ओवरलोड से हमें प्रोटेक्शन देती है। तो यहाँ पे कथन जो है ए और दो दोनों सही होंगे, तो ऑप्शन नंबर हम सी की तरफ चले जाएंगे कि कथन एक और कथन दो दोनों बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि कंपास निडल का उत्तरी ध्रुव जिस दिशा में इंगित करता है और वास्तविक उत्तर दिशा के बीच विचलन को हम क्या कहते हैं, तो इसे द्विकपात एंगल बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए में ही दिया गया है द्विकपात एंगल, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। इसमें और भी अगर चीज देखें तो कोई भी मैग्नेट होता है तो इस मैग्नेट के अंदर एन पोल और एस पोल होते हैं। तो इसमें हम चुंबकीय अक्ष किसे कहते किसको हैं, तो देखिए किसी मैग्नेट के दोनों पोल को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को चुंबकीय अक्ष बोला जाता है, तो ये चुंबकीय अक्ष हो जाएगा। इसके बाद चुंबकीय उदासीन अक्ष भी पूछा जाता है, जिसे हम एमएनए बोलते हैं, यानी एमएनए का मतलब है मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सेस, मतलब चुंबकीय उदासीन अक्ष। ये कैसा होता है, तो देखिए चुंबकीय अक्ष के लंबवत काल्पनिक रेखा को हम एमएनए बोलते हैं, ये एमएनए होता है। और डीसी मशीन में आप पढ़े होंगे एमएनए और जीएनए, जीएनए होता है ज्योमेट्रिकल न्यूट्रल एक्सेस होता है, जो कि ये फिक्स होता है, लेकिन MNA magnetic neutral axis load के अनुसार ये अपनी पोजीशन को चेंज करता रहता है। इसके बाद डीसी मशीनों में पूछा जाता है कि कार्बन ब्रश कहाँ इंस्टॉल किया जाता है, तो एमएनए पर ही इंस्टॉल किए जाते हैं, मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सेस पे ही स्थापित किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है बयालीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि मोस्फेट के अंतरण अभिलक्षण वक्र को डॉट डॉट भी कहा जाता है। मोस्फेट है तो मोस्फेट का फुल फॉर्म क्या होता है, तो metal oxide semiconductor field effect transistor. अब ये मोस्फेट का जो भी कंस्ट्रक्शन होता है, गुण होता है, लगभग लगभग एफईटी यानी फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर के समान होता है। केवल अंतर इसके कंस्ट्रक्शन में एक जगह आता है कि इसमें हम चैनल के जगह, चैनल के पास मोस्फेट में एस आई ओ टू की लेयर चढ़ा देते हैं, जिस कारण से इसका इनपुट इंपिडेंस जो होता है इनपुट इंपिडेंस जो होता है वो बढ़ जाता है अपेक्षाकृत एफईटी से। इसके बाद ये भी आप याद रखिएगा, फेट जो होता है वो वोल्टेज कंट्रोलिंग डिवाइस के अंतर्गत आता है और मोस्फेट भी वोल्टेज कंट्रोलिंग डिवाइस के अंतर्गत आता है। अब मोस्फेट का इनपुट रेजिस्टेंस भी पूछा जाता है, तो याद रखिएगा इनपुट रेजिस्टेंस हायर होता है। किस वजह से होता है? तो S I O two silicon oxide का लेयर लगाने के वजह से आता है। तो अंतरण अभिलक्षण जो होता है वह अंतरण चालकता वक्र को अभिलक्षित करता है, प्रदर्शित करता है। और वही चीज ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है कि अंतरण अभिलक्षण किसको प्रदर्शित करेगा, तो अंतरल, अंतराल चालकता को प्रदर्शित करता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है अंतराल चालकता वक्र, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है एससीआर से क्वेश्चन है। एससीआर एक होता है, क्या होता है? एससीआर जो होता है इसका full form silicon controlled rectifier होता है। अब इसमें इसकी लेयर और जंक्शन की बात कर लेते हैं, तो पी एन पी एन, इसका मतलब है कि इसमें लेयर कितनी बनी, एक दो तीन चार, तो इसमें चार लेयर हो जाती है। इसके बाद जंक्शन की बात किया जाए तो देखिए यहाँ एक जंक्शन मतलब जे वन, यहाँ एक जंक्शन जे टू, यहाँ एक जंक्शन जे थ्री। तो पी एन जंक्शन कितना बनता है एस सी आर में, तो तीन बनता है। देखिए एक दो तीन। इसके बाद एक आता है डिप्लेशन लेयर, डिप्लेशन लेयर। तो देखिए कोई भी डायोड होंगे तो उसमें जितने पीएन जंक्शन बनते हैं उतने ही डिप्लेशन लेयर भी बनती है। तो यहाँ पे पीएन जंक्शन तीन बना, अर्थात इसमें डिप्लेशन लेयर भी तीन होगी। इसके बाद डोपिंग पे अगर जाते हैं तो दोनों बाह्य जो परत है, ये वाली परत और ये वाली परत, मतलब जे वन और जे टू को हाईली डोप्ड किया जाता है, जबकि जे टू को हल्का डोप्ड किया जाता है। और यह कंट्रोल, करंट कंट्रोल डिवाइस के अंतर्गत एससीआर होता है। तो यहाँ पे हम ऑप्शन की तरफ जाएंगे तो एससीआर कैसा है, तो ये करंट ट्रिगर डिवाइस है, करंट कंट्रोल डिवाइस के अंतर्गत आएगी। और ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है करंट ट्रिगर डिवाइस, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। इसमें प्रश्न जो है ना यही बनते हैं सब, कितनी लेयर होती है, कितने डिप्लेशन लेयर होंगे, कितने पीएन जंक्शन होंगे, और किसको, अ, डोप्ड हाईली करेंगे, किसको लाइटली डोप्ड करेंगे, तो इसमें सब हमने इंक्लूड कर दिया, सब बता दिया है आपको, कंप्लीट इसको देख लीजिएगा। इसमें एक और कंडीशंस आती है, एक होती है होल्डिंग करंट और एक होती है लैचिंग करंट। ये याद रखिएगा, होल्डिंग करंट वह करंट होती है, मतलब वह मिनिमम से मिनिमम करंट जिस करंट पर एससीआर ऑन पोजीशन में रहता है। तो होल्डिंग करंट का रिलेशन किससे है, ऑन पोजीशन से है। इसके बाद ऑन पोजीशन से ऊपर जिस अवस्था में एससीआर वर्क करता है वह करंट जो होती है वो लैचिंग करंट कहलाती है, और हमेशा लैचिंग करंट जो होगी होल्डिंग करंट से ज्यादा होती है, हमेशा लगभग लगभग डेढ़ गुना ज्यादा होती है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है न्यूमेरिकल है। देखिए 44 नंबर क्वेश्चन, इसमें कहा जा रहा है कि एक 6 पोल लैप बाउंड डीसी जनरेटर के आर्मेचर में 800 चालक हैं, मतलब कंडक्टर हैं। अभिवाहक प्रतिबल फ्लक्स 0.035 वेबर है। आर्मेचर की घूर्णन चाल स्पीड जो है 1500 आरपीएम है, तो फिर ईएमएफ की गणना करनी है। तो ई जी इक्वल टू होता है फाई जेड एन पी अपान साठ ए। अब यहाँ ध्यान दीजिए, पहला कंडीशन कि पोल की संख्या 6 है, कंडक्टर यानी जेड की संख्या 800 है, फाई का मान जो है ये पॉइंट जीरो पैंतीस है, थ्री फाइव ये फाइव का मान हो, फ्लक्स का मान हो जाएगा। इसके बाद आरपीएम देखिए ये स्पीड का मान है 1500 आरपीएम, और ईबी यानी ईएमएफ ईजी पूछा है। मोटर में ईबी होता है बैक ईएमएफ, आज जनरेटर में ईजी होता है जनरेटिंग वोल्टेज हो जाता है। अब इसी में पुट करते हैं तो फाई का मान क्या दिया है, फाई का मान जो है पॉइंट जीरो थ्री फाइव है, इंटू जेड का मान है ये 800 है तो इंटू 800 हो जाएगा। इसके बाद जेड का मान जो पूछ रहा है एन, जेड तो रख दिया ना 800, जे एन का मान है तो ये 1500 है तो 1500 अपान, अब पी का भी मान है क्योंकि पोल है ना, तो पोल देखिए यहाँ 6 दिया है तो यहाँ पे हम इंटू सिक्स कर देंगे, अपान फार्मूले का 60 इंटू लैप वाइंडिंग में जितने पोल उतने रास्ते और एक को पैरेलल ऑफ पार्ट बोला जाता है। तो ये जो हो जाएगा, जितने पोल हैं उतने ये रास्ते होंगे, सिक्स हो जाएंगे। तो देखिए अब कैलकुलेशन करते हैं। तो पहले यहाँ थोड़ा सा देखिए कि यहाँ पे दशमलव कितने अंक के बाद है, तीन अंक। ये दशमलव हटाएंगे ना तो नीचे तीन जीरो बढ़ा देंगे, बात खत्म। अब यहाँ पे देखिए, अब ये सिक्स से ये सिक्स मार दिया जाएगा। इसके बाद तीन जीरो एक दो तीन, तीन जीरो से एक दो और तीन जीरो, ये भी खत्म। एक जीरो से ये भी जीरो समाप्त हो जाएगा, ठीक। इसके बाद अब कटाते हैं तो दो से कटाइए इसको, तो दो तिहाई छः, दो चौका आठ। इसके बाद तीन से कटाएंगे, तीन पाँचे पंद्रह, तो ये पाँच नीचे अब कुछ नहीं बचा है, ये पाँच और ये चार, पंचौका बीस, तो ये बीस हो गया। और यहाँ पैंतीस है, तो पैंतीस दूनी का सत्तर, सत्तर और ये इसका एक जीरो, सात सौ वोल्ट आया, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है सात सौ वोल्ट, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करेंगे कि सभी, सभी प्यारे साथियों को समझ में आया होगा। अगर फिर भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे, अगली वीडियो में फिर से इसका हम एक्सप्लेन कर देंगे। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन में कहा गया है कि क्लास ए पावर एम्पलीफायर का सैद्धांतिक इफिशियंसी अधिकतम दक्षता क्या होगी। तो देखिए एक एम्पलीफायर ए होता है, एक बी होता है, एक ए बी होता है और एक सी एम्पलीफायर होता है। ए एम्पलीफायर की इफिशियंसी जो होती है वो पचास परसेंट होती है, लेकिन ये डायरेक्ट कपलिंग पे होता है, ठीक है ना। अगर डायरेक्ट कपलिंग नहीं होती है तो इसकी इफिशियंसी कितनी होती है, तो यह इफिशियंसी जो होती है पच्चीस परसेंट से पैंतीस परसेंट होती है, लेकिन इसी को ज़्यादा प्रीफर किया जाता है। जब कंडीशंस लगा दिया जाता है तब इसको प्रीफर किया जाता है। बी प्रकार की इफिशियंसी क्या होती है बी एम्पलीफायर की, तो इसकी होती है अठहत्तर दशमलव पाँच परसेंट होती है। ए बी की कितनी होती है, तो पैंतीस परसेंट से पचास परसेंट होती है। इसके बाद सी एम्पलीफायर की इफिशियंसी कितनी होती है, तो इसकी नब्बे परसेंट से एबव होती है, ऊपर होती है। यहाँ पे ए का पूछा गया था तो पचास परसेंट, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर बिल्कुल करेक्ट है। उम्मीद करेंगे कि आप सबको समझ में आया होगा।
अगला क्वेश्चन छियालीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा विकल्प डिजिटल ऊर्जा मीटर का एक हिस्सा नहीं है। डिजिटल ऊर्जा मीटर का हिस्सा पूछा गया है, यानी डिजिटल एनर्जी मीटर। तो डिजिटल एनर्जी मीटर में ऑप्शन ए कह रहा है कि एलसीडी, एलसीडी का मतलब होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, तो उसमें तो एक डिस्प्ले होता है ना डिजिटल, तो ये तो बात सही है, ये होगा। करंट सेंसर, करंट को सेंस करने वाला वो भी होगा, वोल्टेज को सेंस करने वाला ये भी होगा, लेकिन हैंडल, हैंडल या स्पिंडल, इसमें किसी प्रकार का स्पिंडल नहीं होता है। अगर स्पिंडल होता तो फिर यह डिजिटल ना होकर के एनालॉग हो जाता, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा कि डिजिटल प्रकार के एनर्जी मीटर में किसी प्रकार का स्पिंडल नहीं होता है, स्पिंडल होता है तो एनालॉग प्रकार का होता है। चूंकि एनालॉग का पूछा नहीं है इसलिए यहाँ ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है छियालीस नंबर, इसमें कहा जा रहा है कि आमतौर पर लैप वाइंडिंग को डॉट डॉट वोल्टेज और डॉट डॉट करंट वाली डीसी मशीनों में वरीयता दी जाती है। लैप वाइंडिंग है और एक वेव वाइंडिंग है। लैप वाइंडिंग जो होती है ये कंप्लीट वाइंडिंग होती है, वेव वाइंडिंग को हम इनकम्प्लीट वाइंडिंग भी कहते हैं। इसके बाद लैप वाइंडिंग का दूसरा जो नाम होता है इसे हम समांतर वाइंडिंग कहते हैं और वेव वाइंडिंग को हम श्रेणी वाइंडिंग कहते हैं। इसके बाद लैप वाइंडिंग में पोल की संख्या पैरेलल रास्तों की संख्या बराबर होती है, लेकिन वेव वाइंडिंग में पैरेलल रास्तों की संख्या कितनी भी हो, ना सॉरी पोल की संख्या कितनी भी हो, पैरेलल रास्तों की संख्या सदैव दो ही होती है। इसके बाद लैप बाइंडिंग को हम गमनागमन बाइंडिंग भी कहते हैं और वेव बाइंडिंग को हम तरंग बाइंडिंग भी कहते हैं। लैप बाइंडिंग का प्रयोग higher current and lower voltage में प्रीफर किया जाता है और वेव बाइंडिंग का प्रयोग higher voltage and low current में प्रीफर किया जाता है। अब लैप का पूछा है कि वोल्टेज कैसा होगा, तो वोल्टेज देखिए नीचे की तरफ आ रहा है ना, यानी लोअर होगा, तो वोल्टेज निम्न हो जाएगा। अब धारा पूछा है तो धारा क्या होगी, हायर होगी, यानी उच्च हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, और प्यारे साथियों वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, और चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर कि सोल्डर क्रोड में सबसे अधिक निम्नलिखित में से किस धातु का प्रयोग किया जाता है। तो देखिए सोल्डर में जो हम धातु का प्रयोग करेंगे इसमें एक तो टीन हो जाएगा मतलब एस एन, और एक हो जाएगा पीबी सीसा हो जाएगा। तिरसठ परसेंट टीन होता है और पीबी जो होता है ये सैंतीस परसेंट होता है। इसका रेशियो कहीं कहीं साठ भी मिलता है और ये चालीस परसेंट भी मिलता है। इस पर इसका गलनांक जो मिलेगा आपको एक सौ पचासी सेंटीग्रेड से एक सौ अट्ठासी सेंटीग्रेड मिलता है। इसके बाद अगर सोल्डर की रेंज पूछी जाए कि इसका रेंज का टेम्परेचर कितना होता है, तो ये याद रखिएगा 180 सेंटीग्रेड से लेकर के 250 सेंटीग्रेड तक होता है। इसके बाद अगर हम चाह रहे हैं कि इस रेशियो पर मतलब सी, अ, सोल्डर में टीन और सीसा में हायर टेम्परेचर पाएं, तो हायर टेम्परेचर पाने के लिए सीसा की मात्रा 90% करनी पड़ेगी और टीन की मात्रा 10% करनी पड़ेगी। तो इस पर इसका जो टेम्परेचर प्राप्त होगा वो 300 सेंटीग्रेड प्राप्त होगा। दूसरी कंडीशन, इसी में हम लोअर टेम्परेचर पाना चाह रहे हैं तो उस कंडीशन में टीन को हम 90% करेंगे और लेड को हम 10% कर देंगे, तो इस पर सबसे मिनिमम इसका टेम्परेचर यानी गलनांक प्राप्त होगा और वो कितना होगा, तो वो 145 सेंटीग्रेड मिलेगा। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है उनचास नंबर, ये न्यूमेरिकल है। एक ऐसा संधारित्र जिसमें 10 वोल्ट तक आवेशित किया जाता है और एक कूलाम आवेश संचित करता है, तो इसकी धारिता क्या होगी? तो धारिता C इक्वल टू होता है Q अपान V। C जो है धारिता है, Q जो है आवेश है, V जो है वोल्टेज है। तो Q देखिए एक कूलाम दिया है अपान वोल्टेज जो है 10 है, तो ये 10 हो जाएगा। जब आप भाग देंगे तो नीचे 0 1 है तो एक अंक के बाद दशमलव लग जाएगा, तो यही आपका आंसर हो जाएगा पॉइंट एक। चूंकि निकाले क्या है, धारिता निकाले हैं, तो धारिता का मात्रा क्या होता है, फैराड होता है, तो आप सब फैराड होता है, तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा पॉइंट जीरो एक। इसे फैराड को हम एक से प्रदर्शित करते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन और इसका अंतिम क्वेश्चन होगा पचास नंबर। इसमें कहा जा रहा है कि ऑटो, ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य या असत्य, मतलब कथन के हिसाब से आपको चूज करना है। ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर जो होता है इसकी एचपी रेंज ज्यादा होती है। 20 एचपी से ऊपर की मोटरों में थ्री फेज इंडक्शन में स्क्वायरल केस में हम इस स्टार्टर का प्रयोग करते हैं। और थ्री फेज में दो ही मोटर आती भी है, एक तो होती है स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर और एक होती है स्लिप Ring induction motor. तो स्लिप रिंग के लिए स्पेशल स्टार्टर है ये है, उसके लिए रोटर प्रतिरोध स्टार्टर, और स्क्वायरल केस के लिए हम तीन प्रकार के स्टार्टर प्रयोग करते हैं, DOL starter, star delta starter और ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर, जिसमें सबकी सबसे अच्छी जो रेंज होती है वह इसी की होती है, ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर की। तो ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर होता है, इसका जो पावर फैक्टर होता है, पावर फैक्टर की बात किया जाए तो वो लोअर होता है। ऑप्शन के हिसाब से अब कथन पे चलिए तो कथन, कथन ए जो कह रहा है कि इसका शक्ति गुणांक निम्न होता है, तो ये बात सही है कि ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर का पावर फैक्टर जो होता है वो निम्न होता है। बी जो कह रहा है कि यह आपूर्ति धारा का उच्चतम बल आघूर्ण प्रति एम्पियर प्रदान करता है, मतलब कि जितनी करंट ये पाता है उस करंट के हिसाब से हायर टार्क डिलीवर करता है। तो ये दोनों इसकी बातें सही है, कथन एक भी सही है, कथन दो भी सही है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। तो प्यारे साथियों, इस वीडियो में हम 50 तक क्वेश्चन का सॉल्यूशन किए, इसका नेक्स्ट पार्ट आपके बीच जल्द लाएंगे। तब तक इस वीडियो को आप कंप्लीट वॉच कीजिएगा और देखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इससे पहले हमने एक पार्ट सॉल्यूशन किया हुआ है, यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया हुआ है, वहां से आप उस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर सकते हैं। साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट होगा कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और जो भी प्यारे साथी चैनल पे पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। तो चलिए बस इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.